तो आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं integrated headquarter MOD army camp Delhi के बारे में, जो कि यहाँ पे दिल्ली से एमटीएस सफाई वाला के पोस्ट के लिए जो वैकेंसी जारी की गई थी उसका जो नोटिफिकेशन है एम्प्लॉयमेंट न्यूज़ में जारी कर दिया गया है। तो इस वीडियो में आप लोग बताऊंगा कैसे आप इसका फॉर्म फिलअप कर सकते हैं, फॉर्म फिलअप करने के बाद कौन-कौन से आपको डॉक्यूमेंट लगाना होगा, कैसे आपको सेंड करना होगा, कंप्लीट जानकारी मैं आप लोगों को इस वीडियो में देने वाला हूं। तो इस वीडियो को बिना स्किप करते हुए लास्ट तक देखिएगा और अभी तक यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को दबा दीजिए। और नोटिफिकेशन की जानकारी के लिए आप हमारे ऑफिशियल वेबसाइट नौकरी न्यूज डॉट इन पर जा सकते हैं, वहां पे आपको नोटिफिकेशन की कंप्लीट जानकारी मिल पाएगी और वहीं से आप एप्लीकेशन फॉर्म को भी डाउनलोड कर लेंगे। क्योंकि यहाँ पे आप ऑफिशियली यहाँ पे फॉर्म डाउनलोड करेंगे तो कुछ ऐसा आपको फॉर्म मिलेगा जो कि क्लियर नहीं होगा और मैंने यहाँ पे फॉर्म बनाया हुआ है, तो वहाँ से आप एप्लीकेशन फॉर्म को डाउनलोड करेंगे तो आपको क्लियर एक फॉर्म मिल जाएगा, जो कि कुछ ऐसा आपको एप्लीकेशन फॉर्म मिलेगा। और इसमें सबसे पहले ऊपर आपको दिया गया पोस्ट नेम देने के लिए, तो यहाँ पे केवल एक ही पोस्ट के लिए वैकेंसी जारी की गई है, एमटीएस सफाई वाला, तो उसे आपको यहाँ पे देना होगा। इसके बाद नीचे आपको अपना नेम देना होगा, जो आपका नेम होगा। इसके बाद नीचे आपको फादर का नेम, इसके बाद आपको मदर नेम और इसके बाद जो आपका डेट ऑफ बर्थ होगा अपना डेट ऑफ बर्थ देंगे। और इसके बाद यहाँ पे दिया गया इसमें 1 जनवरी 2022 से अपना एज कैलकुलेट करना होगा और कैलकुलेट करने के बाद जितना भी आपका ईयर, मंथ और डे में आपका एज आएगा आपको अपना एज इसमें देना होगा। और एज को देने के बाद यहाँ पे आपको अपना फोटोग्राफ चिपकाना होगा, जो आपका लेटेस्ट फोटो होगा उसे आप चिपकाएंगे और उसे यहाँ पे आपको अटेस्टेड भी करना होगा, यानी आपको फोटो के ऊपर क्रॉस सिग्नेचर करना होगा। और इसके बाद नीचे आपको यहाँ पे दिया गया कैटेगरी आपको देने के लिए जो आपकी कैटेगरी होगी कैटेगरी अपना देंगे। और इसके बाद आपको यहाँ पे दिया कोरस्पॉन्डेंट एड्रेस आपको देने के लिए, यानी जो आपका पत्राचार का पता है, अस्थायी पता है, उसे आपको यहाँ पे देने के लिए दिया गया है। तो उसमें आपको सबसे पहले जो आपका विलेज या मोहल्ला का नेम होगा उसे आपको देना होगा। इसके बाद आपको पोस्ट ऑफिस का नेम, इसके बाद आपको डिस्ट्रिक्ट का नेम और इसके बाद जो आपका एरिया पिन कोड होगा उसे आपको यहाँ पे फिलअप कर लेना होगा। और इसके बाद आपको दिया गया इसमें परमानेंट एड्रेस आपको देने के लिए, यानी जो आपका अस्थायी पता है, होम एड्रेस है, उसे आपको यहाँ पे देना होगा। और उसमें भी आपको सबसे पहले विलेज या मोहल्ला नेम देना होगा। इसके बाद आपको पोस्ट ऑफिस नेम, डिस्ट्रिक्ट का नेम और इसके बाद जो आपका एरिया पिन कोड होगा उसे आपको यहाँ फिलअप करना होगा। अगर आपका कोरस्पॉन्डेंस और परमानेंट दोनों यहाँ पे सेम एड्रेस होगा तो दोनों में यहाँ पे आप सेम भी एड्रेस फिलअप कर सकते हैं। और इसके बाद नीचे यहाँ पे दिया गया डिक्लेरेशन, जिसमें कि यहाँ पे आपको दिया गया डेट देने के लिए, तो जिस भी डेट में फॉर्म फिलअप करते हैं आपको यहाँ पे डेट देना होगा। इसके बाद यहाँ पे आपको प्लेस देना होगा जहाँ से आप फॉर्म को फिलअप करते हैं। और इसके बाद यहाँ पे आपको सिग्नेचर करना होगा। और सिग्नेचर करने के बाद इसके बाद एक और यहाँ पे दिया गया है जो कि आपका एक्नॉलेजमेंट कार्ड यहाँ पे दिया गया, यानी आपको यहाँ पे का लेटर दिया गया है, जिसमें कि सबसे पहले आपको यहाँ पे पोस्ट नेम देना होगा, जिस भी पोस्ट के लिए आप आवेदन करते हैं तो यहाँ पे आपको एम टी एस सफाई वाला देना होगा। इसके बाद आपको अपना नेम देना होगा, इसके बाद नीचे आपको फादर नेम देना होगा और यहाँ पे आपको एक और यहाँ फोटो चिपकाना होगा, जो कि आपको सेम चिपकाना होगा। जैसा आप एप्लीकेशन फॉर्म पे चिपकाए हैं वैसा आपको यहाँ पे एडमिट कार्ड पे भी चिपकाना होगा और इसे आपको यहाँ पे अटेस्टेड करना होगा। और इसके बाद यहाँ पे आपको दिया गया इसमें कोरस्पॉन्डेंट एड्रेस आपको देने के लिए, यानी जो आप ऊपर एप्लीकेशन फॉर्म में एड्रेस फिलअप किए हैं कोरस्पॉन्डेंस में, वहीं सेम एड्रेस यहाँ पे आपको फिलअप कर लेना होगा। और फिलअप करने के बाद इसके बाद नीचे यहाँ पे ऑफिस यूज के लिए दिया गया तो इसमें आपको कोई भी डिटेल फिलअप नहीं करना होगा। तो यहाँ पे जो आपको फॉर्म मिलेगा दो पेजों में आपको फॉर्म मिल जाएगा और ऐसे आप आसानी से यहाँ पे फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। और इसके बाद बात करते हैं कौन कौन से आपको इसमें डॉक्यूमेंट लगाना होगा। तो मैंने यहाँ पे जो भी आपको डॉक्यूमेंट लगाना होगा उसके लिए यहाँ पे डॉक्यूमेंट का लिस्ट बनाया हुआ है और इसका जो पीडीएफ है आप लोगों को टेलीग्राम चैनल में मिल जाएगा, वहाँ से आप डॉक्यूमेंट लिस्ट का पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। और अभी तक टेलीग्राम चैनल ज्वाइन तो ज्वाइन कर लीजिए, इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। तो सबसे पहले जो आपको यहाँ पे लगाना होगा, जो आपका बर्थ सर्टिफिकेट होगा उसे आप लगाएंगे। इसके बाद जो आपका एजुकेशन क्वालिफिकेशन होगा उसे आपको लगाना होगा। कम से कम आपको यहाँ पे दसवीं का लगाना होगा। अगर आप यहाँ पे हायर देना चाहते हैं, यानी आप यहाँ पे बारहवीं का देना चाहते हैं तो आप यहाँ पे दे सकते हैं, लेकिन आपको यहाँ पे मार्कशीट और सर्टिफिकेट दोनों यहाँ पे आपको लगाना होगा। इसके बाद जो आपका कास्ट सर्टिफिकेट होगा, अगर आप यहाँ पे एस सी, एस टी या ओ बी सी कैंडिडेट हैं तो कास्ट सर्टिफिकेट लगाएंगे। और इसमें यहाँ पे जो वैकेंसी जारी की गई केवल यहाँ पे जनरल और ओबीसी के लिए जारी किया गया है, यानी आप यहाँ पे एससी या एसटी कैंडिडेट हैं और फॉर्म फिलअप करना चाहते हैं तो आप जनरल फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपको कास्ट सर्टिफिकेट नहीं लगाना होगा अगर आप यहाँ पे एससी या एसटी से बिलोंग करते हैं। तो अगर आप यहाँ पे ओबीसी से बिलोंग करते हैं और फॉर्म फिलअप करते हैं तो आपको यहाँ पे जो आपका ओबीसी का सर्टिफिकेट होगा उसे आपको यहाँ पे लगाना होगा। और इसके बाद आपको दो एक्स्ट्रा फोटोग्राफ भी देना होगा, सेम आपको देना होगा जैसा आप एप्लीकेशन फॉर्म पे चिपकाए हैं वैसा ही आपको दो एक्स्ट्रा फोटोग्राफ भी आपको एप्लीकेशन फॉर्म के साथ डाल करके सेंड करना होगा। और इसमें आपको एक सेल्फ एड्रेस एनवलप भी देना होगा जिसपे कि आपको पाँच रुपये का डाक टिकट चिपकाना होगा। और उसके साथ साथ आपको यहाँ पे एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट भी देना होगा, क्योंकि आपके पास सिक्स मंथ का एक्सपीरियंस होगा तो ही आप फॉर्म फिलअप कर पाएंगे। तो जो आपका एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट होगा उसे भी आपको लगाना होगा। और इसके बाद यहाँ पे लास्ट में डिस्चार्ज सर्टिफिकेट दिया गया है, जो कि यहाँ पे ई एस एम कैंडिडेट हैं, यानी जो कैंडिडेट एक्स सर्विसमैन है उनके लिए यहाँ पे दिया गया है। और फॉर्म फिलअप करते हैं ई एस एम कैंडिडेट तो भी आपको यहाँ पे डिस्चार्ज सर्टिफिकेट लगाना होगा। फॉर्म नहीं फिलअप करते हैं तो आपको यहाँ पे कोई भी डिस्चार्ज सर्टिफिकेट नहीं लगाना होगा।
तो इनमें से यहाँ पे आपको डॉक्यूमेंट लिस्ट को चेक करना होगा, जिस भी डॉक्यूमेंट के लिए आप अप्लीकेबल होंगे वहीं केवल आपको डॉक्यूमेंट लगाना होगा। और जो भी डॉक्यूमेंट लगाएंगे सभी आपको सेल्फ अटेस्टेड लगाना होगा। और इसी में यहाँ पे आपको मिल जाएगा सेंटर का एड्रेस, इसी एड्रेस पर आपको फॉर्म को फिलअप करके सेंड करना होगा। और जो आपको यहाँ पे सेंड करना होगा, आप यहाँ पे स्पीड पोस्ट या तो आप रजिस्टर्ड पोस्ट कर सकते हैं। और इसमें जो लास्ट डेट है फॉर्म को फिलअप करने के लिए आप यहाँ पे ग्यारह मार्च दो हज़ार बाईस तक फॉर्म को फिलअप करके सेंड कर पाएंगे। और इसके बाद बात करते हैं जो आपके इन्वॉल्व होंगे उसके ऊपर आपको एड्रेस को कैसे लिखना होगा। तो इसमें जो आपको इन्वॉल्व लेना होगा, यानी जो आपको लिफाफा लेना होगा, दो आपको लेना होगा, एक तो आपको बड़ा इन्वॉल्व लेना होगा और एक आपको छोटा इन्वॉल्व लेना होगा। और जो आपका बड़ा इन्वॉल्व होगा उसके आप ऊपर आपको यहाँ पे जो मैं यहाँ पे डिटेल दिखा रहा हूँ उसे आपको यहाँ पे लिखना होगा। तो सबसे पहले जो ऊपर आपको लिखना होगा application for the post आप, और इसके बाद आपको पोस्ट नेम देना होगा एमटीएस सफाई वाला आपको देना होगा। और इसके बाद नीचे यहाँ पे आपको टू लिखना होगा। और इसके बाद जो आपका सेंटर का एड्रेस है जो कि आपको डॉक्यूमेंट लिस्ट से मिल जाएगा, वहाँ से चेक करके आपको यहाँ पे सेंटर का एड्रेस देना होगा। और इसके बाद यहाँ पे आपको फॉर्म लिखना होगा। और इसके बाद जो आपका होम एड्रेस होगा उसे यहाँ पे आपको देना होगा, जो कि आपको बड़े वाले इन्वॉल्व के ऊपर यहाँ पे डिटेल को देना होगा। और इसके बाद जो आपका छोटा इन्वॉल्व होगा जिसमें कि आपका सेल्फ एड्रेस होगा उस पर ऊपर आपको टू लिखना होगा। और इसके बाद जो आपका होम एड्रेस होगा उसे आपको यहाँ पे लिखना होगा। और यहाँ पे आपको पाँच रुपये का डाक टिकट चिपकाना होगा। और इसके बाद जो आपका बड़ा इन्वॉल्व होगा उसके अंदर आपको सभी डॉक्यूमेंट आपको डालना होगा एप्लीकेशन फॉर्म के साथ। इसके बाद जो आपका एक्स्ट्रा इन्वॉल्व होगा उसे भी आपको डालना होगा, जो कि आपका सेल्फ एड्रेस इन्वॉल्व होगा उसे भी आपको डालना होगा। और दो एक्स्ट्रा फोटोग्राफ भी आपको बड़े वाले इन्वॉल्व के अंदर डाल करके आपको सेंड कर देना होगा। और जो आपको सेंड करना होगा आप यहाँ पे स्पीड पोस्ट या तो आप रजिस्टर्ड पोस्ट करेंगे। तो ऐसे आप आसानी से यहाँ पे फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं और इसके बाद आप डॉक्यूमेंट लगा सकते हैं। अगर आपका फिर भी कोई डाउट हो फॉर्म फिलअप करने के लिए तो आप नीचे कमेंट से कमेंट कर सकते हैं, वहाँ पे मैं आपको जानकारी दे दूंगा। अधिक जानकारी के लिए आप हमारे ऑफिशियल वेबसाइट नौकरी न्यू डॉट इन पर जा सकते हैं, वहाँ पे आपको कंप्लीट जानकारी मिल पाएगी। और अभी तक वीडियो को लाइक नहीं तो लाइक कर दीजिए और अपने फ्रेंड के साथ शेयर भी कर दीजिए। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।